So hello everyone, welcome back to my channel. And इस video में मैं अपने लास्ट और जो सेकंड लास्ट मेरा video था उसके जो प्रेडिक्शंस मैंने किए थे उसके बारे में हम थोड़ा और डिटेल में देखेंगे। तो अगर आपने मेरा निफ्टी क्रैश वाला जो प्रेडिक्शन वाला video है वो नहीं देखा है तो आप मेरे चैनल पे जाके वो देख सकते हैं। ये यहाँ पे आप मेरे चैनल पे देखेंगे तो ये सेकंड लास्ट video है मेरे चैनल पे जो मैंने डाला था, जिसमें मैंने 18 मिनट का एनालिसिस किया था कि क्यों मुझे लग रहा है निफ्टी या Markets क्रैश हो सकते हैं on the basis of US का जो डेटा आने वाला है उस पर, एंड मैं क्या-क्या ट्रेड्स देख रहा था। तो मैंने सबसे पहले प्रेडिक्ट किया था कि यूएस का जो इन्फ्लेशन है वो बढ़ने के चांसेस हैं, क्यों और वो क्यों है उसका डेटा मैंने उस video में कवर किया है। और यही हुआ जब यूएस में अब सीपीआई डेटा आया इस वीक, उसमें वो हायर देन एक्सपेक्टेड आया, तो ये एक बेरिश सिग्नल था। बट इसके बाद भी यूएस के जो Markets थे उन्होंने रैली किया, which is something that I did not expect, but market ने वो रैली किया, so maybe I was missing out on something. But uh, उसके साथ साथ मैंने ये भी समझाया था कि क्यों मैं स्मॉल कैप्स या मिड कैप्स में एक पोटेंशियल ब्रेक डाउन देख रहा हूँ चार्ट्स के बेसिस पे और मीन रिवर्जन के बेसिस पे। तो मैंने वहाँ आपको एक मिड कैप पे ट्रेंड लाइन बना के दिखाया था। तो अगर हम video चल के देख लें अभी, uh, तो ये रहा video. यहाँ पे अराउंड 14 मिनट मार्क पे, 14 और 13 मिनट मार्क पे मैंने यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन आपको बना के दिखाई थी और कहा था कि मैंने इस पे अलर्ट सेट किया है और ये नीचे अगर ब्रेकआउट होगा तो मैं यहाँ शॉर्ट करने का देखूंगा। एंड जैसा कि आप देख ही सकते हैं कि जो हमारा मिड कैप था वो थर्टीन मार्च को उसमें बहुत बड़ा क्रैश आया। एंड इसी के साथ साथ मैंने Twitter पे भी ये डाला था। तो Twitter पे मैं ट्वेंटी एट्थ फेब से ये ट्वीट कर रहा हूँ कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ मिड कैप में एक डाउन साइड ब्रेकआउट इस ट्रायंगल से। एंड then ये फाइनली मैंने ट्वेल्थ मार्च को ट्वीट ट्वेल्थ मार्च को ट्वीट किया था कि मैंने ट्रेड लिया है, एंड then वो फाइनली ब्रेकआउट सक्सेसफुल हो गया। इसके अलावा मैंने video में एक और चीज़ कवर करी थी, वो था गोल्ड। एंड गोल्ड के बारे में भी मैंने ट्वीट किया था एट मार्च को कि गोल्ड सॉरी थर्ड मार्च को कि गोल्ड में ब्रेकआउट जो इस बार आया है वो सक्सेसफुल होगा। एंड आप देख सकते हैं कि जो ब्रेकआउट हुआ था फर्स्ट मार्च को वो सक्सेसफुल रहा। अगले गोल्ड अगले छः से सात दिन तक लगातार ग्रीन में रहा। तो मैंने जो ट्रेड था वो ऑप्शन ट्रेड था, वो मैंने फोर्थ मार्च के ऑलमोस्ट लो पे लिया था एंड then वो मैंने सेवेंथ मार्च को उसको सेल कर दिया। एंड that is because यहाँ इंडिया में हॉलीडे था तो मैं एट्थ मार्च तक उसको होल्ड करने का रिस्क नहीं लेना चाहता था।
क्योंकि एट्थ मार्च को Markets हाफ डे था एंड सुबह का सेशन कमोडिटीज़ का जो था वो बंद था। तो ये प्रेडिक्शन भी मेरा सही हुआ है। तो आ, बहुत सारे लोग ऐसा बोल रहे होंगे अभी कि मैंने प्रेडिक्ट किया था Market Crash एंड उन्होंने पहले ही बताया था, बट प्रेडिक्शंस आर मीनिंगलेस अगर अनटिल एंड अनलेस कोई उस प्रेडिक्शंस के बेसिस पे कंसिस्टेंटली uh, पैसे कमा रहा है और अपना लॉन्ग टर्म जो प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट है वो शेयर कर रहा है। तो अभी बहुत लोग प्रेडिक्ट कर रहे होंगे कि उन्होंने Market Crash प्रेडिक्ट किया था, but it is all meaningless without taking trades that make you money. तो मेरे ये दो ट्रेड्स थे जो प्रॉफिटेबल रहे इसके बेसिस पे। एंड अब जो नेक्स्ट जो मैं दो Trades ट्रैक करने, ट्रैक कर रहा हूँ वो मेरे ओपिनियन में बहुत बड़े ट्रेड्स हैं एंड पोटेंशियली वो बहुत बड़ा ब्रेकआउट आ सकता है। तो वो दो ट्रेड्स कौन से हैं? तो सबसे पहला तो है हमारा crude oil. And crude oil क्यों? तो सबसे पहले हम क्रूड ऑयल के चार्ट पे आ जाते हैं। तो क्रूड ऑयल का चार्ट आप यहाँ देख रहे हैं, इसमें एक डाउन ट्रेंड लाइन बनी हुई है एंड ये रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रही है। यहाँ क्रूड ऑयल पिछले एक महीने से कंसोलिडेट कर रहा है एंड मे बी ये आ, कल जो है ब्रेकआउट कर गया है क्योंकि इसमें थोड़ा दो परसेंट का जो है बड़ा मूव आया ना। क्रूड ऑयल का ब्रेकआउट इसलिए इंपॉर्टेंट है because crude oil जो है वो इन्फ्लेशन पे बहुत बड़ा इम्पैक्ट होता है क्रूड ऑयल का। एंड यूएस का जो इन्फ्लेशन डेटा है वो पहले ही हमारा बढ़ा हुआ आया है, अबव एक्सपेक्टेशन आया है। एंड Markets जो है, Markets ये प्राइस कर रहे हैं कि फेडरल रिजर्व जो यूएस का सेंट्रल बैंक है वो रेट्स कट करेगा because inflation पहले ही कंट्रोल में आ चुका है। बट अगर क्रूड ऑयल में बड़ा ब्रेकआउट आया तो वो जो है हमारा इन्फ्लेशन को ऊपर पुश करेगा। एंड अगर इन्फ्लेशन ऊपर जाने लगा तो Markets में जो पहले ही रेट कट्स प्राइस्ड इन है वो प्राइस आउट हो जाएँगे। एंड उसकी वजह से क्या होगा, वो बेरिश न्यूज़ है Markets के लिए, तो वो रिस्क एसेट्स के लिए बेरिश होगा, Markets के लिए बेरिश होगा। एंड जो दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट मैं बहुत क्लोजली ट्रैक कर रहा हूँ वो है सिल्वर। एंड सिल्वर में आप देख सकते हैं, अगर मैं वीकली चार्ट पे जाऊँ एंड अगेन ये यूएस का चार्ट है, तो वीकली चार्ट में बहुत ही आ, बहुत ही अच्छे कंसोलिडेशन में है सिल्वर पिछले ऑलमोस्ट चार साल से। तो आप देख सकते हैं मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी यहाँ एंड अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी, तो ये जो है ट्रायंगल तब से प्राइस उसके अंदर ही है। एंड मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि अब ये इवेंचुअली अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट देगा। एंड ऐसा मैं क्यों एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि गोल्ड जो है वो पहले ही ऑल टाइम हाई की तरफ ब्रेकआउट दे चुका है। तो यूजुअली ये होता है कि गोल्ड पहले ब्रेकआउट होता है जब भी कोई बुलिश साइकिल आती है प्रेशियस मेटल्स में, तो गोल्ड यूजुअली सिल्वर के पहले ब्रेकआउट दे के एक मूव दे देता है एंड then silver जो है वो बहुत रैपिडली गोल्ड से कैचअप करता है। तो यही सेम चीज़ अगर मैं आपको पीछे ले जाके दिखाऊँ टू थाउजेंड सेवन एट का जो रिसेशन का टाइम था उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं गोल्ड जो था फाइनली ब्रेकआउट हुआ था टू थाउजेंड नाइन में एंड टू थाउजेंड नाइन से लेके वो टू थाउजेंड इलेवन तक थाउजेंड डॉलर से nineteen hundred dollar so almost ninety percent बढ़ा था। बट अगर आप यही चीज़ सिल्वर में देखें तो सिल्वर में आप ब्रेकआउट देख रहे होंगे यहाँ, तो सिल्वर जो है वो 2010 में ब्रेकआउट हुआ था एंड 2011 तक वो आ, कितना, अगर मैं रफली यहाँ से मेजर करूँ तो 160 परसेंट बढ़ चुका था। तो जो प्रेशियस मेटल्स में यूजुअली देखने मिलता है कि अगर गोल्ड ऑल टाइम हाईज की तरफ जा रहा है, नए ब्रेकआउट्स बना रहा है एंड सिल्वर लैग कर रहा है एंड then silver में भी ब्रेकआउट होता है, तो जो सिल्वर के ब्रेकआउट की जो स्पीड है वो बहुत रैपिड होती है। ऐसा हिस्टोरिकली देखा गया, ऑब्वियसली आगे ऐसा होगा इसकी गारंटी नहीं है, बट मैं इसी के बेसिस पे आ, अपना जो ट्रेड है वो प्लान कर रहा हूँ। तो यहाँ पे इस ब्रेकआउट का मैं वेट करूँगा, अगर ये इस वीक या नेक्स्ट वीक हो गया तो ठीक है, नहीं तो मे बी इसमें थोड़ा और टाइम लग सकता है, क्योंकि जैसा आपने देखा कि पिछले बार जब ऐसा हुआ था तो सिल्वर कुछ महीनों बाद या नेक्स्ट ईयर ही ब्रेकआउट हुआ था। तो इस बार गोल्ड जो है वो new all time highs just अभी फेब्रवरी में ही बनाया है उसने, एंड सिल्वर जो है अभी जस्ट मार्च में आके ही ब्रेकआउट हो सकता है, इसके चांसेस अभी पता नहीं कितने हैं। So I will be open minded, मैं दोनों सिनेरियो के लिए रेडी हूँ एंड यहाँ से अगर ब्रेकआउट हुआ तो मैं सिल्वर uh, के कॉल ऑप्शंस में भी या मे बी फ्यूचर्स दोनों में से कुछ भी बाय कर सकता हूँ। एंड ये इंडिया में सिल्वर का चार्ट है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सिल्वर अभी सेवेंटी फाइव थाउजेंड, तो कल एक बहुत बड़ा अप डे के बाद ये सेवेंटी फाइव थाउजेंड पे क्लोज हुआ है। एंड बाई ईयर एंड अगर ब्रेकआउट हुआ तो I won't be surprised if silver let's say ninety five thousand या वन लाख भी टच कर सकता है। And again I am I can be wrong, I am I can be wrong and I have been wrong. So मेरी एक्यूरेसी इतनी ज़्यादा नहीं रहती है, जैसा कि आपको पता ही होगा मेरी ट्रेडिंग से और या मेरे प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट से। So I reserve the right to be wrong, but अगर प्रेशियस मेटल्स में ब्रेकआउट आता है तो मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि जो गोल्ड है वो I N R के टर्म्स में सेवेंटी फाइव थाउजेंड तक जा सकता है इस ईयर, एंड सिल्वर जो है वो even ninety thousand, ninety five thousand, even one lakh तक जा सकता है। तो ये जो दो ब्रेकआउट्स हैं ये अब मैं बहुत ही क्लोजली ट्रैक कर रहा हूँ एंड ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चार्ट्स हैं करंटली मेरे लिए। So that's all for this video. Hopefully आपको ये video पसंद आया होगा। सो, अगर आपके पास।